हमें आपसे ये साझा करते हुए हर्ष हो रहा है कि संघ लोक सेवा आयोग मुख्य परीक्षा 2022 में दुनिया इस हफ्ते कार्यक्रम से आए अंतर्राष्ट्रीय संबंध के 75% प्रश्न।
हेलो दोस्तों, Drishti IAS में आप सभी का स्वागत है। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हाल ही में UPSC की सिविल सेवा मुख्य परीक्षा संपन्न हुई है। आप में से कई लोग हो सकता है उसमें शामिल हुए हों, कई लोग शामिल ना हुए हों। तो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे कि जो मुख्य परीक्षा का पैटर्न था, उस पैटर्न को सॉल्व करने के क्रम में टेस्ट सीरीज की कितनी भागीदारी या फिर योगदान होता है। देखिए, सिविल सेवा के अंतर्गत जो मुख्य परीक्षा आयोजित कराई जाती है उसमें अलग-अलग खंडों का अपने आप में अलग-अलग विशेष महत्व है और उस खंड से जुड़े सवाल अपने आप में खास प्रकृति को ध्यान में रखकर पूछे जाते हैं। अगर आपको उस प्रकृति के बारे में जानना या समझना हो तो उसके लिए हम फिर एक रुख करते हैं सिलेबस की ओर, क्योंकि सिलेबस में जो भी चीज़ मेंशन की हुई है, एक-एक जो सीक्वेंस में दिया हुआ है, उसमें एकदम स्पष्ट रूप से इस बात की जानकारी मिल जाती है कि किस तरह के सवाल पूछे जाएंगे। वे भले ही किसी विषय के अंतर्गत कुछ अलग-अलग सेक्शन से पूछे जा सकते हैं, लेकिन एटलीस्ट हमें ये पता चल जाता है कि सवाल पूछे जाने की प्रकृति किस विषय के अंतर्गत क्या हो सकती है। अब इसी क्रम में जो अभ्यास की प्रक्रिया हम कर रहे होते हैं या उससे गुजर रहे होते हैं, उसमें टेस्ट सीरीज का अपने आप में बहुत महत्व होता है। क्योंकि टेस्ट सीरीज अपने आप में इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि हमें आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करने को मिलती है। दूसरी बात, एक नियत समय में हम उन प्रश्नों के उत्तर लिखने का अभ्यास कर पाते हैं। इसका एक और अगला फायदा ये है कि जिस वर्ष की टेस्ट सीरीज में हम शामिल हो रहे होते हैं तो उसमें जो प्रश्न हमें बना करके दिए जाते हैं वो प्रश्न भी ऐसा हो सकता है कि उसी साल की परीक्षा में उससे संबंधित या वैसे ही प्रश्न पूछ लिए जाएं। कई बार ऐसा भी होता है कि लगभग वही प्रश्न देखने को मिल जाता है। तो इस बार की परीक्षा में भी ऐसे ही कई सारे प्रश्न देखने को मिले हैं जिनकी चर्चा हम यहाँ पर करेंगे, ताकि आपको जानकारी मिल सके कि जो टेस्ट सीरीज है वो आपकी परीक्षा में किस तरह से योगदान दे सकती है, परीक्षा की तैयारी को कैसे आपकी मजबूत कर सकती है। तो UPSC 2022 की सिविल सेवा मुख्य परीक्षा में drishti Mains test series से पूछे गए सवाल, इनकी चर्चा हम करते हैं। तो सिविल सेवा मुख्य परीक्षा में आपको पता ही है कि किस तरह से विषयों को रखा गया है। जैसे कि एक प्रश्न पत्र उसमें होगा आपका निबंध का, चार प्रश्न पत्र होंगे जनरल स्टडीज के, दो प्रश्न पत्र होंगे वैकल्पिक विषयों के और दो प्रश्न पत्र होंगे अनिवार्य जो विषय उसमें लगाए जाते हैं कंपलसरी पेपर। हालांकि वो दोनों ही केवल पासिंग के मार्क्स आपको उसमें लाने होते हैं और उसके जो नंबर हैं फाइनल लिस्ट में नहीं जोड़े जाते। तो जो जीएस के कुल चार पेपर हैं, जीएस वन।
ऐसे लिख लें, GS one, GS two, GS three और जीएस फोर। इनके अगर हम आंकड़ों को देखें तो कुल 22 प्रश्न इन चारों पेपरों के अंतर्गत पूछे गए हैं। अभी हम एक एक करके उन सभी प्रश्नों को भी देखेंगे कि किस तरह के प्रश्न जो टेस्ट सीरीज थी उसमें दिए गए थे और किस तरह से सवाल यूपीएससी ने पूछा है। तो सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र वन यानी जीएस पेपर वन, एक एक करके हम सभी पेपरों से जुड़े जो सवाल हैं उनको देखते हैं। इसमें जैसे एक सवाल आया है, ये जो ऊपर यहाँ पर दिया हुआ है, ये ये टेस्ट सीरीज से जुड़ा हुआ सवाल है जो टेस्ट सीरीज में आप लोगों को सॉल्व करने के लिए दिया गया था। और ये जो नीचे वाला सवाल है ये यूपीएससी ने इस साल की मेंस परीक्षा में पूछा है। प्रश्न क्या है? गुप्त युग को अक्सर सांस्कृतिक विकास के क्षेत्र में शास्त्रीय युग के रूप में वर्णित किया जाता है, चर्चा कीजिए। पंद्रह अंकों का यह सवाल है। यहां पर क्या पूछा गया है? भारतीय परंपरा और संस्कृति में गुप्त काल और चोल काल के योगदान पर चर्चा करें। ठीक, और यह जो प्रश्न है ये भी पंद्रह नंबर का है। मतलब कि ऐसा नहीं आप कहेंगे कि पूरा सौ का सौ परसेंट सवाल मिल ही जाएगा, लेकिन चूंकि पढ़ाई के क्रम में अगर आपने गुप्त काल को यहाँ पर पढ़ा है, जैसे यहाँ पर दिया हुआ है गुप्त युग को, तो आपने गुप्त युग से संबंधित जो विशेषताएं हैं संस्कृति से जुड़ी या फिर स्थापत्य से जुड़ी, उसके बारे में आप जानकारी दे पाएंगे। और इसी क्रम में ऐसा भी नहीं होगा कि आप कुछ और चीज़ों को छोड़ रहे हो, आप चोल काल भी पढ़ेंगे, ठीक, आप बाकी चीज़ों को भी पढ़ेंगे। तो इससे जुड़ा एक सवाल आपका यहाँ पर सॉल्व हो सकता था जो कि आप लिख रहे थे, एक सवाल ये जुड़ता है। इसी तरह एक सवाल ये थर्मोहेलाइन परिसंचरण क्या है, तापमान और लवणता भिन्नता महासागरीय धारा के निर्माण में कैसे मदद करती है, पंद्रह अंकों का यह सवाल है। नीचे आप देखेंगे जो यूपीएससी ने पूछा है वो प्रश्न क्या कहता है, समुद्री धाराओं को प्रभावित करने वाली शक्तियां कौन सी हैं, विश्व के मत्स्य उद्योग में इनके योगदान का वर्णन करें। तो यह जो प्रश्न है यह भी पंद्रह अंकों का ही है। तो जब आपने इस प्रश्न को पढ़ा होगा, इस प्रश्न की व्याख्या के दौरान आपको कुछ और चीजें भी जानने को और पढ़ने को मिली होंगी, तो इससे ये वाला सवाल यहाँ पर आपका बन जाता है। अब आते हैं जीएस पेपर टू पर। तो इसमें एक प्रश्न जो कि जीएस पेपर टू और जीएस पेपर थ्री की जो प्रकृति है अपने आप में करंट अफेयर्स को बहुत ज़्यादा शामिल करती है और करंट से जुड़े जो मामले हैं वो सवालों के रूप में पूछे जाते हैं। हालांकि ये बात अपने आप में कोई नहीं कह सकता या फिर ये बात कहना अपने आप में सही नहीं होगा कि यूपीएससी का हर एक प्रश्न कोई व्यक्ति प्रिडिक्ट कर सकता है। तो हमें इसीलिए अपनी तैयारी को समग्र रूप से ऐसे लेकर के चलना होता है कि ताकि जो भी सवाल आए हम एटलीस्ट उसका जवाब दे पाएं। तो प्रश्न क्या है, पीएम गति शक्ति योजना में दुनिया की अग्रणी अर्थव्यवस्थाओं के साथ प्रतिस्पर्धा करने के लिए भारतीय बुनियादी ढांचे और लॉजिस्टिक्स या लॉजिस्टिक व्यवस्था को बदलने की क्षमता है, समालोचनात्मक विश्लेषण कीजिए। पंद्रह अंकों का प्रश्न है। और यहाँ पूछा गया है, गतिशक्ति योजना को संयोजकता के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए सरकार और निजी क्षेत्र के मध्य सतर्क समन्वय की आवश्यकता है, विवेचना कीजिए। तो गति शक्ति योजना के बारे में जब तक आपको पता नहीं होगा तब तक आप उस किसी भी आयाम के बारे में सोच पाने में सक्षम नहीं हो पाएंगे। इसके लिए गति शक्ति योजना को पढ़ना जरूरी है और फिर उससे जुड़े जो टेक्निकल एस्पेक्ट पूछे गए हैं उनको आपको यहाँ पर सॉल्व करना था। अगला प्रश्न देखें, हिंद प्रशांत क्षेत्र के विचार के फिर से उभरने के साथ बंगाल की खाड़ी क्षेत्र का आर्थिक और सामरिक महत्व तेजी से बढ़ रहा है। इस संबंध में चर्चा कीजिए कि बिम्स्टेक बंगाल की खाड़ी क्षेत्र में चुनौतियों का सामना करने में कहां तक सक्षम है। अगला प्रश्न यहां पर क्या दिया है, चीन अपने वैश्विक विस्तारवाद के एक भाग के रूप में दक्षिण एशिया में भारत के हितों को कमजोर कर रहा है। इस संदर्भ में चीन के प्रति आधिपत्य और वृहद क्षेत्रीय स्थिरता के लिए एक कदम के रूप में सार्क को पुनः सशक्त करने की आवश्यकता पर चर्चा कीजिए। बेसिकली यहाँ पर जो दो सवाल दिए हैं ये दोनों ही सवाल टेस्ट सीरीज के हैं, क्योंकि दो सवाल फिर एक सवाल से मैच कर रहे हैं या फिर इन दो सवालों में जो जिक्र किया गया है वो फिर यूपीएससी ने पूछा है, वो सवाल यहाँ है। तो सवाल क्या है जो यूपीएससी ने पूछा है, आपके विचार में क्या बिम्स्टेक सार्क की तरह एक समानांतर संगठन है? आगे, इन दोनों के बीच क्या समानताएं और असमानताएं हैं? इस नए संगठन के बनाए जाने से भारतीय विदेश नीति के उद्देश्य कैसे प्राप्त हुए हैं? तो आपको बिम्स्टेक के बारे में पता होना चाहिए, सार्क के बारे में पता होना चाहिए, और दूसरी चीज की आपको ये इन दोनों ही संगठनों के बीच में जो अंतर है या फिर जो समानताएं हैं वो आपको बतानी होंगी, तभी फिर आप आगे इन प्रश्नों को सॉल्व कर पा रहे होंगे, क्योंकि अपने आप में एक प्रश्न में ही कई सारी बातें छुपी हुई होती हैं। ठीक है, इसी तरह एक सवाल और देख लें, राज्य के संवैधानिक प्रमुख के रूप में राज्यपाल की भूमिका पर प्रकाश डालिए। केंद्र के एजेंट के रूप में राज्यपाल की भूमिका की समालोचनात्मक विवेचना कीजिए। यहाँ पर क्या पूछा है, राज्यपाल द्वारा विधायी शक्तियों के प्रयोग की आवश्यक शर्तों का विवेचन कीजिए। विधायिका के समक्ष रखे बिना राज्यपाल द्वारा अध्यादेशों के पुनः प्रख्यापन की वैधता की विवेचना कीजिए। तो इन दोनों में ही आपको राज्यपाल के बारे में, राज्यपाल की शक्तियों के बारे में, उनकी भूमिका के बारे में जानकारी होनी चाहिए, जैसा यहाँ पर दिया गया है। और खासकर केंद्र के एजेंट वाली बात ही यहाँ से भी जुड़ जाएगी कि उनके जो अध्यादेश हैं उनको अगर राज्यपाल विधायिका के समक्ष ना रखें तो कैसे बार बार एक ही अध्यादेश को क्या वे पारित कर सकते हैं, इसको किस तरह से सही माना जाएगा, ये प्रश्न की डिमांड है। चलिए इसी तरह एक प्रश्न और है, भारत के राष्ट्रपति की संवैधानिक स्थिति पर चर्चा कीजिए और भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन की प्रक्रिया की व्याख्या कीजिए। इसको कैसे पूछा है? भारत और फ्रांस के राष्ट्रपति के निर्वाचित होने की प्रक्रिया का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। हालांकि इसमें फ्रांस वाला एस्पेक्ट फिर ज़्यादा है, तो जब फ्रांस में चूंकि चुनाव हुए थे कुछ समय पहले, इस वजह से ये जो खबर है चर्चा में थी और उसको सवाल के रूप में पूछ दिया गया है। और चूंकि भारत के राष्ट्रपति का भी चुनाव हुआ है तो आपको इस बारे में थोड़ा सा तुलनात्मक अध्ययन वैसे भी करते रहने की जरूरत होती है, खासकर फ्रांस से, ब्रिटेन से या फिर यूएस से। एक और सवाल यहाँ पर, विश्व भर में देश पारंपरिक बहुपक्षवाद से अपना ध्यान नए उभरते हुए लघु पक्षवाद की ओर स्थानांतरित कर रहे हैं। इस संबंध में वर्तमान परिदृश्य में पश्चिम एशिया में आई टू यू टू समूह की क्षमता और प्रभाव पर चर्चा कीजिए। तो आई टू यू टू चर्चा में था, आप सभी को मालूम है, उस पर हमने कई सारे सेशंस भी किए थे और यही सवाल यहाँ पर भी आपको दिया गया था। प्रश्न क्या पूछा यहाँ पर, आई टू यू टू यानी कि भारत, इजराइल, संयुक्त अरब अमीरात और संयुक्त राज्य अमेरिका, इंडिया, इजराइल आई टू से और यू टू से यूएई और यूएसए समूहन वैश्विक राजनीति में भारत की स्थिति को किस प्रकार रूपांतरित करेगा, इस पर आपको चर्चा करनी थी और पंद्रह अंकों का यह सवाल था। कुछ प्रश्न यहाँ भी हैं, ठीक। भारत में हाल ही में शुरू किए गए कुछ चुनावी सुधार कौन से हैं, चुनावी सुधार को लेकर के भी सवाल यहाँ पर दिया गया है, ठीक। एक प्रश्न यहाँ दिया है, तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के कुछ महत्वपूर्ण प्रावधानों के आलोक में इन संशोधनों के महत्व पर आपको चर्चा करनी थी। तो ये दोनों ही अनुच्छेद किससे संबंधित है, यहाँ पर क्या दिया है। दूसरा सवाल यहाँ पर, शहरी स्थानीय निकायों के वित्तीय प्रबंधन में सुधार की आवश्यकता है जो हमारी नगरपालिकाओं को वित्तीय रूप से टिकाऊ बना सके। ये दोनों ही जो प्रश्न है ये टेस्ट सीरीज के हैं। यूपीएससी ने क्या पूछा, आपकी राय में भारत में शक्ति के विकेंद्रीकरण ने जमीनी स्तर पर शासन परिदृश्य को किस सीमा तक परिवर्तित किया है। यहाँ पर शक्ति के विकेंद्रीकरण में एक भाव जो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन है इससे भी जुड़ता है, इसलिए आपको इसके आधार पर इस प्रश्न को फिर पूरा लिखना होगा। दस अंकों का यह प्रश्न है। अब आते हैं जीएस पेपर थ्री पे। प्रश्न क्या है, विभिन्न प्रकार के निवेश मॉडलों की चर्चा कीजिए। पीपीपी यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल से संबंधित मुद्दों पर प्रकाश डालिए। यहाँ पर क्या दिया हुआ है, बुनियादी ढांचागत परियोजनाओं में सार्वजनिक निजी साझेदारी यानी पीपीपी की आवश्यकता क्यों है। भारत में रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास में पीपीपी मॉडल की भूमिका का परीक्षण कीजिए। तो यहाँ पर क्या दिया है, निवेश मॉडलों की चर्चा आपको करनी थी, खासकर पीपीपी मॉडल से संबंधित। लेकिन यहाँ पर जो एक्स्ट्रा है वो फिर इसको उन्होंने जोड़ दिया है रेलवे स्टेशनों से संबंधित। तो वही वाली बात कि कोई भी प्रश्न आपको जरूरी नहीं कि पूरा का पूरा ही मिलेगा, इसमें आपको अपनी तरफ से पढ़ना भी होता है और इनपुट्स भी डालने होते हैं।
एक और प्रश्न, संसाधनों पर प्रतिस्पर्धात्मक लाभ और बड़ा घरेलू बाजार होने के बावजूद भारत में खाद्य प्रसंस्करण पिछड़ा हुआ है। तो खाद्य प्रसंस्करण को लेकर के सिलेबस में डायरेक्टली मेंशन है, ठीक है। तो भारत में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग के कार्यक्षेत्र और महत्व का सविस्तार वर्णन कीजिए, इसमें भी इसी तरह से प्रश्न पूछा गया है। एक प्रश्न और ले, बादल फटना जो कि एक घटना भी हुई थी, तो इसी घटना को लेकर के अमरनाथ वाली अगर हम चर्चा कर सकते हैं। बादल फटना क्या है? हाल ही में भारत के कई पहाड़ी स्थानों में बादल फटने की घटनाओं के प्रभाव को कम करने के लिए अपनाए जाने वाले उपायों पर चर्चा कीजिए, पूछा गया है। और यूपीएससी ने क्या पूछा? भारतीय उपमहाद्वीप के संदर्भ में बादल फटने की क्रियाविधि और घटना को समझाइए, हाल के दो उदाहरणों की भी चर्चा कीजिए। तो एक उदाहरण हमने बता ही दिया आपको, अमरनाथ यात्रा के दौरान ऐसा हुआ था। और भारतीय उपमहाद्वीप के संदर्भ में पूछा गया है कि यहाँ की परिस्थितियों के आधार पर आपको बताना है, तो इसके डिस्कशन के दौरान इस पूरे संदर्भ में चर्चा की गई थी। एक सवाल, आतंकवाद और संगठित अपराधों के बीच संबंध न केवल भारत की शांति तथा सुरक्षा के लिए बल्कि वैश्विक सुरक्षा के लिए भी एक गंभीर खतरा है, इससे संबंधित है। क्या कहा गया है? संगठित अपराधों के प्रकारों की चर्चा कीजिए। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मौजूद संगठित अपराध और आतंकवादियों के बीच संबंधों का वर्णन कीजिए। जीएस पेपर थ्री के अंतर्गत आंतरिक सुरक्षा से जुड़ा हुआ ये मुद्दा है। एक और सवाल, समुद्र की विशालता और खुलापन, यहाँ पर भारत को विभिन्न तटीय और समुद्री सुरक्षा खतरों के प्रति संवेदनशील बनाता है। इस संदर्भ में तटीय सीमा के प्रबंधन में आने वाली चुनौतियों और उनके समाधानों पर आपको चर्चा करनी थी। ये किसका है? टेस्ट सीरीज का, ठीक, ये यूपीएससी का है। क्या कहा गया है? भारत में समुद्री सुरक्षा चुनौतियां क्या हैं? इसके अलावा समुद्री सुरक्षा में सुधार के लिए की गई संगठनात्मक, तकनीकी और प्रक्रियात्मक पहलों की विवेचना कीजिए। तो समुद्री सुरक्षा के बारे में या तटीय सुरक्षा के बारे में जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता होगा इसमें कौन-कौन सी संस्थाएं शामिल हैं, किस तरह से सुरक्षा में खतरे हैं और किस तरह से इसको हम सॉल्व कर पाएंगे। एक बहुत चर्चित मुद्दा रहा है जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप का, ठीक। तो जेम्स वेब टेलीस्कोप में सुदूर अंतरिक्ष यानी डीप स्पेस के रहस्यों को उजागर करने की काफ़ी क्षमता है। चूंकि किस तरह से लॉन्च हुआ, क्या उद्देश्य थे, कैसा बनाया गया है, इन सभी मुद्दों पर यह सवाल है। तो सवाल क्या पूछा यूपीएससी ने कि 25 दिसंबर 2021 को छोड़ा गया जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप तभी से समाचारों में बना हुआ है, उसमें ऐसी कौन सी अनन्य विशेषताएं हैं जो उसे इससे पहले के अंतरिक्ष टेलीस्कोपों से श्रेष्ठ बनाती हैं। यानी यहाँ पर आपको इस बारे में भी पता होना चाहिए था कि इससे पहले कौन से स्पेस टेलीस्कोप भेजे गए थे, कुछ एक के नाम आपको ज्ञात ज्ञात होने चाहिए थे। इस मिशन के प्रमुख ध्येय क्या हैं, सीधा सीधा, और मानव जाति के लिए इसके क्या संभावित लाभ हो सकते हैं, क्यों हमने इसको भेजा है, क्या उद्देश्य है। तो अगर आप इसके बारे में पढ़ रहे थे तो आपने लगभग इन सभी आयामों को कवर किया ही होगा।
एक और सवाल साइबर सुरक्षा से संबंधित है, ये भी पूछा गया है। ठीक, आगे बढ़ें। अगला सवाल, वामपंथी उग्रवाद कमजोर तो हुआ है लेकिन चुनिंदा क्षेत्रों में इसकी ताकत कम नहीं हुई है, कथन का परीक्षण कीजिए। इसी तरह अगला जो प्रश्न यूपीएससी ने पूछा वो नक्सलवाद पर, वामपंथी के आगे नक्सलवाद एक सामाजिक, आर्थिक और विकासात्मक मुद्दा है जो हिंसक आंतरिक सुरक्षा खतरे के रूप में प्रकट होता है। इस संदर्भ में उभरते हुए मुद्दों की चर्चा कीजिए और नक्सलवाद के खतरे से निपटने की बहुस्तरीय रणनीति का सुझाव दीजिए। ये सवाल भी आप सॉल्व कर सकते थे, वामपंथी जो उग्रवाद है या नक्सलवाद है किन क्षेत्रों में है, क्यों पनप रहा है। हालांकि ये बात तो यहाँ पर लिखी दी है, तो इसका आपको कारण बताने होते हैं। ठीक, अब आ जाते हैं जीएस पेपर फोर में, इससे जुड़े कौन कौन से सवाल हैं। तो एक सवाल कहता है सिविल सेवाओं के मूलभूत मूल्यों की विवेचना कीजिए, और यहाँ क्या पूछा, बौद्धिक दक्षता और नैतिक गुणों के अलावा सहानुभूति और करुणा कुछ अन्य महत्वपूर्ण वैशिष्ट्य हैं जो सिविल सेवकों को निर्णायक मामलों को सुलझाने अथवा महत्वपूर्ण निर्णय लेने में अधिक सक्षम बनाते हैं। तो आपको उदाहरणों के साथ फिर इनकी व्याख्या करनी होती है। तो जब हम इन्हें सॉल्व करते हैं तो सिंपल सी बात है, उदाहरणों के आधार पर जीएस पेपर फोर में उदाहरणों का बहुत महत्व होता है। जब तक आप उदाहरण या कोई केस स्टडी का जिक्र नहीं करते हैं, जिन सवालों में उसकी डिमांड हो तो फिर वो आपको अच्छे अंक के ओर नहीं ले जाता। तो इसलिए जो केस स्टडी है या फिर कोई एग्जाम्पल है उसके थ्रू आपको उत्तर यहाँ पर लिख, लिखने होते हैं, तभी ज़्यादा बेहतर होता है। अगर आप किसी का नाम जानते हो, कोई ऐसे शख्स का जिसने इस क्षेत्र में बेहतरीन कार्य किए हों, तो उनका भी जिक्र करना अच्छा ही होता है। इसके अलावा एक प्रश्न और, सुशासन का उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि एक समावेशी सर्वांगीण विकास हासिल किया जाए, स्पष्ट कीजिए सुशासन से संबंधित। ठीक, यहाँ पर क्या दिया हुआ है गुड गवर्नेंस को लेकर कि सुशासन से आप क्या समझते हैं। राज्य द्वारा ई शासन के मामले में उठाई गई हालिया पहलों ने लाभार्थियों को कहाँ तक सहायता पहुंचाई है, इसको भी आपको उदाहरणों के साथ बताना था। एक प्रश्न यहाँ पर, युद्ध, लोग अक्सर युद्ध और नैतिकता को एक दूसरे से नहीं जोड़ते हैं, लेकिन यह सर्वोपरि स्थान रखता है। बेसिकली ये संबंधित था रूस यूक्रेन युद्ध और उससे होने वाली जो परिस्थितियां बन रही हैं उसको लेकर के। तो पिछले सात महीनों से रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध जारी है। विभिन्न देशों ने अपने राष्ट्रीय हितों को ध्यान में रखते हुए स्वतंत्र स्टैंड लिए हैं, जैसे यूएस की बात आ रही थी, और कार्रवाई की है। हम सभी जानते हैं कि मानव त्रासदी समेत समाज के विभिन्न पहलुओं पर युद्ध का अपना असर रहता है। वे कौन से नैतिक मुद्दे हैं जिन पर युद्ध शुरू करते समय और अब तक इसकी निरंतरता पर विचार करना महत्वपूर्ण है। इस मामले में दी गई स्थिति में शामिल नैतिक मुद्दों का औचित्यपूर्ण वर्णन कीजिए। तो अगर आप इसको सॉल्व कर रहे हैं, अपने आप में बहुत सारी बातें उसमें उत्तर लिखने के दौरान शामिल होती हैं जो इन्होंने यहाँ पर प्रश्न के रूप में दे दी है। तो जितना बड़ा प्रश्न होगा उतना ही आपके लिए अच्छा है कि उसकी व्याख्या करना उतना ही सरल होगा।
ठीक, एक सवाल और ले लें। कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी सीएसआर पर है, उस समाज को वापस भुगतान करने का एक तरीका है सीएसआर, जिससे लाभ कमाया जाता है। तो सीएसआर को लेकर भी हम लोग पढ़ते ही हैं, सिलेबस में इन चीज़ों के बारे में जिक्र मिलता है। सीएसआर के बारे में आपको क्या बताना है? समकालीन दुनिया में धन और रोजगार उत्पन्न करने में कॉरपोरेट क्षेत्र का योगदान बढ़ रहा है, के आगे फिर सवाल दिया हुआ है। ठीक, तो ये सभी प्रश्न अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण थे। इसके अलावा कुछ और भी प्रश्न हैं जो आप अपनी तरफ से पढ़ रहे होते हैं। हो सकता है वो प्रश्न इस साल ना आकर के अगले वर्ष कुछ और तरीके से पूछ लिए जाएं। कुछ सवाल ऐसे हैं जो पारंपरिक रूप से हर साल पूछे जाते हैं, हालांकि जिस विषय से वे संबंधित हैं हो सकता है उस विषय से कोई और सवाल पूछ लिया जाए। इस लिहाज से भी जो टेस्ट सीरीज है अपने आप में बहुत ज़्यादा उपयोगी हो सकती है। तो जो भी लोग इस वक्त प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, भले ही वो अगले वर्ष की हो या फिर अगले वर्ष की मेंस की परीक्षा के लिए वो तैयारी कर रहे हैं, या फिर जो लोग इंटरव्यू के लिए तैयारी कर रहे हैं, वो लोग निश्चित तौर पर टेस्ट सीरीज या फिर एटलीस्ट जो प्रश्नों को लिखने का अभ्यास है वो लगातार करते रहें और उम्मीद है कि आने वाले समय में वे भी सफलताओं को प्राप्त करेंगे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ पढ़ते रहिए। शुक्रिया।